क्या आपने कभी सोचा है कि भारतीय रेलवे में प्रयोग किए जा रहे रेलवे के इंजन या रेलवे के लोकोमोटिव विदेशों में प्रयोग किए जा रहे रेलवे के इंजन की तरह क्यों नहीं होते हैं? या ये कहें, विदेशों में प्रयोग किए जा रहे रेलवे के इंजन जैसे Japan, Spain, इटली, इन सारे देशों में रेलवे के इंजन को aerodynamic आकार का क्यों बनाया जाता है, जबकि भारतीय रेलवे के इंजन aerodynamic नहीं होते हैं? तो चलिए इसके बारे में इस video में बात करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि areodynamic क्या होता है। दोस्तों, इसे साधारण भाषा में समझ सकते हैं कि इंजन के आकार को अगर तिरछा कर दिया जाए तो वह aerodynamic आकार का होता है। इस प्रकार के लोकोमोटिव का मुख्य उद्देश्य यह होता है कि वायु के अवरोध को घटाकर रेलगाड़ी को तीव्र गति प्रदान करना, जो कि हाई स्पीड ट्रेनों में प्रयोग किया जाता है। तो अब बात आती है कि हाई स्पीड Train किसे कहेंगे। दोस्तों, वैसी Train जिसकी गति लगभग 250 किलोमीटर से ज़्यादा हो, वैसी Train को हाई स्पीड Train कहेंगे। उस हिसाब से भारत में एक भी हाई स्पीड Train नहीं चल रही है। दोस्तों, भारत की सबसे स्पीड Train गतिमान एक्सप्रेस है, जिसकी गति लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटा है, जो दिल्ली के हजरत निजामुद्दीन स्टेशन से आगरा तक जाती है और इस सफर में इसका औसत स्पीड लगभग 112 से 115 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। और भारत की शेष Train है जिसकी औसत स्पीड लगभग 60 से 70 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। और इसका मुख्य कारण यह है कि भारत में प्रयोग किए जा रहे पटरी का समुचित रख रखाव उतने स्पीड ट्रेनों के लिए नहीं है। लेकिन भारतीय रेलवे में प्रयोग किए जा रहे वर्तमान समय के इंजन जो लगभग 200 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल सकते हैं, परंतु इसे विभिन्न कारणों के कारण इसे 200 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से नहीं चलाया जा सकता है। लेकिन वर्तमान समय में भारतीय रेलवे के लोकोमोटिव को धीरे धीरे aerodynamic आकार का बनाया जा रहा है, जबकि पुराने जमाने के लोकोमोटिव को पूरा स्ट्रेट या पूरा सीधा बनाया जाता था, क्योंकि पुराने जमाने के लोकोमोटिव को गति देने का प्राथमिकता नहीं था, उसके स्थान पर ज़्यादा लोड खींचने वाला लोकोमोटिव का आवश्यकता था। लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे रेलवे के लोकोमोटिव की गति को बढ़ा रहे हैं, उसी अनुसार से हम रेलवे के लोकोमोटिव को भी aerodynamic आकार करते जा रहे हैं। तो हो सकता है भविष्य में भारतीय रेलवे में प्रयोग किए जाने वाले लोकोमोटिव areodynamic आकार का हो। तो दोस्तों, video कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं और हमारे channel को subscribe और शेयर जरूर करें। तो फिर मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए सलाम रेलवे।